गुड मॉर्निंग सभी को, स्वागत है आप सभी का Examkibat यूट्यूब चैनल पर। आज है 9 December 2020 और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 9 December 2020 से जुड़े करंट अफेयर के कुछ Important Questions, साथ ही 9 तारीख से जुड़े राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस। साथ ही आज की वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट है जिसमें कुल 4 प्रश्न होंगे। आप सभी को इन 4 क्वेश्चंस के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। चारों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इन चारों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही आज की वीडियो में जितने भी Important Facts आए उन्हें आपको नोट जरूर कर लेना है। साथ ही 9 तारीख से जुड़े राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस को भी नोट जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें लास्ट टेस्ट के क्वेश्चन की, तो लास्ट टेस्ट का पहला प्रश्न था एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक कौन थे, जिसे कि the Asiatic society of Bengal भी कहा जाता है। इसके संस्थापक कौन थे? तो आपको याद रखना है इसके संस्थापक थे सर विलियम जोन्स। इनके द्वारा सन 1784 में, आपको याद रखना है 1784 में the Asiatic society of Bengal की स्थापना हुई थी कलकत्ता में। ठीक है दोस्तों, और इसके संस्थापक थे विलियम जोन्स। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि the Asiatic society of Bengal की स्थापना किसके समय में हुई थी, यानी कि उस समय गवर्नर जनरल कौन था। तो उस समय गवर्नर जनरल था वॉरेन हेस्टिंग। तो वॉरेन हेस्टिंग के शासनकाल में विलियम जोन्स ने सन 1784 में the Asiatic society of Bengal की स्थापना की थी। आपको ये सभी Important Facts याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 2 था, निम्न में से किसकी हत्या लाला लाजपत राय जी की मृत्यु के बदले के रूप में भगत सिंह जी के नेतृत्व में की गई थी। तो आपको याद रखना है कि भगत सिंह जी के नेतृत्व में मृत-, जो हत्या की गई थी वो सांडर्स की की गई थी। आप जानते हैं कि 1928 में साम-, साइमन कमीशन जो था वो भारत आया था। सन 1928 में साइमन कमीशन भारत आया था, जिसका पूरे भारत में विरोध हुआ था। तो एक विरोध हुआ था लाहौर में, तो इसी में जो है लाला लाजपत राय जी भी शामिल थे उस विरोध में। तो ये हुआ था कि सांडर्स के द्वारा जो है वहाँ पर उन जो विद्रोही थे उन पर लाठीचार्ज किया गया था, जिसमें कि लाला लाजपत राय जी की मृत्यु हो गई थी। तो लाला लाजपत राय जी की मृत्यु का बदला लेने के लिए भगत सिंह जी और उनके साथियों ने सांडर्स की हत्या की थी। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि सांडर्स की हत्या भगत सिंह जी के नेतृत्व में लाला लाजपत राय जी की मृत्यु के बदले के रूप में की गई थी। क्वेश्चन ये भी एग्जाम में पूछा गया था कि 1928 में साइमन कमीशन के विरोध में निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु हुई थी, तो उसका सही आंसर है लाला लाजपत राय जी की मृत्यु हुई थी। इन्होंने जो विरोध किया था उसमें जो है लाला लाजपत राय जी की मृत्यु हुई थी सन 1928 में। तो आपको ये भी Important Facts याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 3 है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी। बहुत ही Important क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आप याद रखिएगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी सन 1600 में। अगर बात करें इसकी पूरी डेट की तो 31 December, ठीक है दोस्तों, सन 1600 में, यानी जो 1600 वर्ष था इसके अंतिम दिन 31 December सन 1600 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई थी। ठीक है दोस्तों, तो आप याद रखिएगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सन 1600 में 31 December को हुई थी। उस समय जो है ब्रिटेन की महारानी थी एलिजाबेथ।
उस समय जो है ब्रिटेन की महारानी थी एलिजाबेथ और इनके द्वारा ही परमिशन दी गई थी कंपनी को। उन्होंने कंपनी की स्थापना की और इसको परमिशन दी कि दूसरे देशों में जाके व्यापार कर सकती है। तब जो है ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई थी। ठीक है दोस्तों, जहांगीर का जब शासनकाल था, जहांगीर जब मुगल वंश का शासक था तो उसके शासन में British East India company Bharat आई थी। क्वेश्चन एक और एग्जाम में पूछा जाता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी किसके शासनकाल में भारत आई थी, तो जहांगीर के शासनकाल में भारत आई थी और इसके द्वारा अपनी पहली फैक्ट्री सन 1608 में सूरत में खोली गई थी। ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सभी क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी अपनी पहली कंपनी का खोली थी या स्थापना कहाँ पर की थी, तो सूरत में की थी पहली फैक्ट्री की स्थापना सन 1608 में। तो आपको ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। लास्ट वीडियो के टेस्ट का अंतिम प्रश्न था, कटक शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो आपको याद रखना है जो कटक शहर है यह महानदी के किनारे बसा हुआ है। महानदी जो ओडिशा में बहती है, ठीक है दोस्तों, महानदी ओडिशा में बहती है, तो इसी के किनारे पर है कटक शहर। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि कटक शहर जो है ये महानदी के किनारे बसा हुआ है। साथ ही आपको याद रखना है कि इसी महानदी पर हीराकुंड बांध भी स्थित है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि हीराकुंड बांध किस नदी पर है, तो महानदी पर है। हीराकुंड बांध किस राज्य में है, तो ओडिशा में है। और ओडिशा में बहती ही महानदी और इसी में जो है उड़ीसा का एक शहर है कटक, जहाँ पर जो है कटक शहर जो है ये महानदी के किनारे बसा हुआ है। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है कि जो सुभाष चंद्र बोस थे, भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे सुभाष चंद्र बोस, इनका जन्म कहाँ हुआ था? ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में। तो सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था कटक शहर में, जो है ओडिशा में महानदी के किनारे पर। तो आपको ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखने हैं। ये थे लास्ट टेस्ट के चारों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही उनसे जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ये सभी याद रखने, हो सके तो आप इन्हें आप नोट जरूर कर लीजिएगा। अब चलते हैं 9 तारीख से जुड़े राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस की। तो पूरे वर्ष में 9 तारीख से जुड़े कुल चार सबसे इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस आते हैं, जिसमें सबसे पहला आता है 9 जनवरी को। 9 जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। 9 जुलाई को राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस, इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस कब मनाया जाता है, 9 जुलाई को मनाया जाता है। इसके बाद आता है विश्व डाक दिवस 9 अक्टूबर को। विश्व डाक दिवस जो है ये 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसके अलावा जो है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस ये आज मनाया जा रहा है, यानी कि 9 दिसंबर को। तो आप याद रखिएगा कि 9 दिसंबर यानी आज के दिन अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस मनाया जाता है, जो कि एक इंपॉर्टेंट डे है। तो यहाँ पर आए ये सभी चारों इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आपको इन चारों को नोट जरूर कर लेना है। याद रखिएगा 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, 9 जुलाई को राष्ट्रीय विद्यार्थी दिवस, 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस और 9 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस। सभी इंपॉर्टेंट और आपको याद रखने हैं। चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। आज का हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का नया सी ई ओ नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम के लिए, आपको याद रखना है कि हाल ही में अनिल सोनी को अनिल सोनी को जो है डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। अगर बात करें डब्ल्यू एच ओ की, तो डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है जेनेवा में, स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय, जिसकी स्थापना हुई थी सन 1948 में। सभी इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखने हैं, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप याद रखिएगा। साथ ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, भारतीय मूल के किस व्यक्ति को डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का नया सीईओ नियुक्त किया गया है? तो अनिल सोनी को किया गया है। क्वेश्चन नंबर दो आता है, हाल ही में किन्हें the city and the sea उपन्यास के लिए रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है? तो आप याद रखिएगा the city and the sea ये एक प्रकार का उपन्यास है 2020 में जो प्रकाशित हुआ है और इसे रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, यानी प्रदान किया गया है। तो इसके जो लेखक हैं उनका नाम है राजकमल झा। तो आप याद रखिएगा राजकमल झा के द्वारा लिखा गया the city and the sea उपन्यास और इसे ही हाल ही में रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर तीन है, हाल ही में कौन राज्यसभा के लिए निर्विरोध चुने गए हैं? तो आप याद रखिएगा हाल ही में सुशील मोदी, सुशील मोदी जो हैं ये अभी जो इससे पूर्व जो हुए थे उसमें बिहार के उप मुख्यमंत्री थे, बिहार में उप मुख्यमंत्री थे सुशील मोदी और हाल ही में इन्हीं को राज्यसभा के लिए निर्विरोध चुने गए हैं। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आने वाले एग्जाम में जरूर देखा जाएगा, तो आप याद रखिएगा सुशील मोदी को राज्यसभा के लिए निर्विरोध चुना गया है। क्वेश्चन नंबर चार है, व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन जिसे कहा जाता है अंकटाड ने किसे संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार 2020 का विजेता घोषित किया है? तो आप याद रखिएगा इन्वेस्ट इंडिया को। ठीक है दोस्तों, इन्वेस्ट इंडिया जो है इसे व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन ने संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया है। ठीक है दोस्तों, विजेता घोषित किया है, तो आप याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर पाँच है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दूरसंचार विभाग और cellular operators association of India द्वारा आयोजित किस वैश्विक कार्यक्रम का उद्घाटन करेंगे? तो आपको सीधे सीधे याद रखना है कि India mobile congress, India mobile congress का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया है? तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, हाल ही में इंडिया मोबाइल कांग्रेस का जो उद्घाटन हुआ है कार्यक्रम का, इसका उद्घाटन किया है नरेंद्र मोदी जी ने। तो ये थे 9 दिसंबर से जुड़े करंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब चलते हैं हमारे टेस्ट पर। आज का हमारे टेस्ट का पहला प्रश्न है, कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक ने किस नीति को अपनाया था? जैसा कि आप जानते हैं कि कलिंग का युद्ध हुआ था सन दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, सन दो सौ इकसठ यानी कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व जो है कलिंग का युद्ध हुआ था। 269 ईसा पूर्व तो जो है अशोक ने शासनकाल संभाला था। मौर्य वंश का शासन जो उसने संभाला था 269 ईसा पूर्व, और आठ वर्ष के पश्चात ही दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग का युद्ध हुआ था। कलिंग का युद्ध जो हुआ था वो ओडिशा, वर्तमान में ओडिशा है। ठीक है दोस्तों, इससे पूर्व जो है प्राचीन समय में इसे कलिंग कहा जाता था। तो कलिंग का युद्ध हुआ था सन दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, जिसमें किसके मध्य हुआ था? तो अशोक के मध्य और नंदराज के मध्य हुआ था, जो कि ओडिशा यानी कलिंग के उस समय शासक थे। तो जब ये युद्ध हुआ इसके पश्चात इसने किस नीति को अपनाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इसका आंसर आपको देना है।
क्वेश्चन नंबर दो है, दीवान ए खैरान विभाग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दीवान ए खैरान विभाग जो है एक प्रकार का दान विभाग होता था। ठीक है दोस्तों, उस समय जो है एक प्रकार का दान विभाग होता था जिसमें कि दान दिया जाता था। एक प्रकार का दान विभाग था जो कि दान पर निगरानी रखता था। तो दीवान ए खैरान इस विभाग का नाम था। आपको बताना है निम्न में से किस शासक ने दीवान ए खैरान विभाग की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर तीन है, श्री संप्रदाय मत के संस्थापक कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप जानते हैं कि चार प्रकार के जो है संप्रदायों का उस समय शुरुआत हुई थी, तो आपको बताना है श्री संप्रदाय मत के संस्थापक कौन थे। आज के टेस्ट का अंतिम प्रश्न है, भारतीय पुनर्जागरण का जनक किन्हें कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको बताना है भारतीय पुनर्जागरण का जनक किन्हें कहा जाता है। तो ये थे 9 दिसंबर 2020 से जुड़े करंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको याद रखने हैं। उसके बाद जो है 9 तारीख से जुड़े राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस सभी इंपॉर्टेंट है और उनको आपको डायरी में नोट जरूर करना है। साथ ही आज के टेस्ट के चारों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, तो इनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही अगर आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। Thank you.